हेलो दोस्तों, आज की इस video में हम VFD और PLC के बारे में discuss करने वाले हैं कि VFD को हम किस तरीके से PLC के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। तो VFD को PLC के साथ में कनेक्ट करने के यहाँ पे दो तरीके होते हैं। एक तो है कि सिंपल आप नॉर्मल जिस तरीके से हम अपने बाकी के आउटपुट्स को ऑन ऑफ करवाते हैं उसी तरीके से आप अपने VFD को भी ऑन ऑफ करवा लीजिए PLC के द्वारा। एक या फिर दूसरा तरीका है कि आप कम्युनिकेशन केबल के द्वारा इसको कनेक्ट कीजिए और उसके बाद जैसे कि आपने देखा रहेगा कि जो हमारे मतलब कि कोई अगर टेम्परेचर से रिलेटेड कोई भी हमारा ऑपरेशन हो रहा है तो उस केस में हम क्या काम करते हैं, PID को, जो हमारा PID कंट्रोलर होता है उससे हम अपनी PLC को कनेक्ट करते हैं। PLC के साथ में जो हमारी कम्युनिकेशन केबल होती है उससे हम VFD को कनेक्ट करते हैं और टेम्परेचर के अकॉर्डिंग हमारी मोटर का जो RPM रहता है वो RPM कम या ज़्यादा होता है। हमको PLC को कुछ भी छेड़ने की ज़रूरत नहीं होती है या फिर पैनल में हमें किसी भी तरीके का कोई भी बटन को ऑन या ऑफ करने की जरूरत नहीं होती है। वो टेम्परेचर जिस हिसाब से कम या ज़्यादा रहेगा उसी हिसाब से हमारी VFD का भी जो VFD है उसका भी ये अपनी फ्रीक्वेंसी को कम और ज़्यादा करेगा और मोटर की स्पीड जो है वो कम या ज़्यादा होगी। तो वो एनालॉग डिजिटल कनेक्शन होते हैं। एनालॉग डिजिटल में जो प्रोग्रामिंग होती है वो भी हम आगे, वो थोड़ा सा एडवांस है, उसको हम आगे बाकी discuss करेंगे। जब हम बाकी की जो बेसिक चीज़ें हैं जब हम उनको समझ जाएंगे तो उसके बाद हम एनालॉग टू डिजिटल और डिजिटल टू एनालॉग में जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम नॉर्मल जो कनेक्शन कर सकते हैं, नॉर्मल जैसे कि हम किस तरीके से PLC से VFD को कंट्रोल कर सकते हैं वो आज आपको इस video में जानने को मिलेगा। सबसे पहले तो आप यहाँ पे जो नॉर्मल जो कनेक्शन होते हैं हमारे PLC के वो आप समझ लीजिए ताकि आपको VFD के कनेक्शन भी आ, आसानी से समझ में आ जाए। तो हमारी जो नॉर्मल जो PLC होती है, PLC के अंदर देखिए क्या क्या चीज़ें होती है। मेन पार्ट्स हमारे नंबर पहला तो है हमारा CPU, जिसको हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे मेमोरी डाटा रहता है जो कि प्रोग्राम हम इसमें अपलोड करते हैं, जो कि हमारा यहाँ पे प्रोग्रामिंग जो डिवाइस होती है या फिर हमारा लैपटॉप हो सकता है, हमारा डेस्कटॉप हो सकता है, जिससे कि हम अपनी PLC के अंदर प्रोग्राम अपलोड करते हैं। इनपुट मॉड्यूल होता है, ठीक है, जिसमें हम इनपुट कनेक्शन करते हैं, और आउटपुट मॉड्यूल होता है जिससे कि हम यहाँ पे आउटपुट सब जो हमको आउटपुट सिग्नल जो मिलता है वो हमको आउटपुट मॉड्यूल से मिलता है। और हमारी पावर सप्लाई होती है जो कि इस CPU को पावर देने का काम करती है, पावर इसका कंट्रोल करती है। तो यहाँ पे देखिए इनपुट मॉड्यूल अगर मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊं तो ये वाला पोर्शन जो है ऊपर का, ये वाला पोर्शन आपका इनपुट मॉड्यूल है और ये वाला पोर्शन आपका आउटपुट मॉड्यूल है। ठीक है, इसके ऊपर मैंने काफ़ी डिटेल video बना रखी है, सिर्फ एक नॉर्मल से आपको समझाने के लिए ताकि आपको समझ में आ जाए। उसके बाद हम इनपुट मॉड्यूल में देखिए यहाँ पे आ, कुछ इनपुट सिग्नल्स देते हैं, इनपुट सेंसिंग डिवाइस, जिसके हमारा NO पुश बटन हो गया, NC पुश बटन हो गया, हमारे सेंसर्स हो गए, लिमिट स्विच हो गए, या फिर हमारा कोई PID कंट्रोलर हो गया, या फिर हमारा कोई प्रॉक्सिमिटी सेंसर हो गया, रीड स्विच हो गया। ये हमारे सारे के सारे इनपुट सेंसिंग डिवाइसेस हैं। और आउटपुट सेंसिंग डिवाइसेस हमारा लोड हो सकता है, हमारी रिले हो सकती है, कॉन्टैक्टर्स हो सकते हैं, या फिर बाकी के जो ऑपरेटिंग डिवाइसेस हैं वो हो सकते हैं हमारे यहाँ पे आउटपुट सेंसिंग डिवाइसेस, ठीक है। तो ये तो होगी बात कि भाई हम किस तरीके से इनपुट सेंसिंग डिवाइसेस से कनेक्ट करते हैं, आउटपुट सेंसिंग डिवाइसेस से कनेक्ट करते हैं। बाकी बा, बात आती है हमारी VFD की। तो यहाँ पे देखिए नॉर्मल जो हम क्या काम करते हैं, हम अपने किसी भी, अभी आपको ये देखना पड़ेगा कि हम नॉर्मल जो VFD के कनेक्शन करते हैं वो हम किस तरीके से करते हैं। वो इसमें देखिए, इसमें तीन टर्मिनल, तीन चार टर्मिनल आपको देखने को मिलेंगे, M zero, M one, M two and M three. अगर आप वैसे तो हर एक VFD का अलग अलग रहता है, बाकी जब भी आप VFD का मैनुअल पढ़ेंगे तो मैनुअल में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे रहेगा आपका M zero, M one, M two and M, M three भी होगा किसी किसी में। तो इस तरीके से आपको इसके कनेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए M zero, M one, M two का मतलब क्या है कि आप VFD से नॉर्मल 24 वोल्ट लीजिए, इससे आप 24 वोल्ट VFD से लीजिए, चाहे आप VFD से लें या फिर चाहे आप किसी अदर पावर सप्लाई का जो आपका सोर्स है आप वहाँ से 24 वोल्ट लो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ से आपने लिया, लेने के बाद आप इसका मैनुअल पढ़ो VFD के मैनुअल में कि आपको M0 पे क्या ऑपरेशन होना है, M1 में क्या ऑपरेशन होना है और M2 में क्या ऑपरेशन होना है। हम मान के चलते हैं कि भाई हमारा जो M0 है, अगर M0 को हम सिग्नल देते हैं तो इस केस में हमारी मोटर जो चलती है वो चलती है रिवर्स में, ठीक है। अगर हम M1 को सिग्नल देते हैं तो इसमें हमारी मोटर जो चलती है वो चलती है फॉरवर्ड में, और अगर हम M2 को सिग्नल देते हैं तो इस केस में हमारी मोटर जो है वो स्टॉप हो जाती है, ठीक है। अगर ऐसा अगर हमारा VFD के अंदर, VFD के मैनुअल में अगर ऐसा अगर कनेक्शन दिए गए हैं तो यहाँ पे हम क्या काम करेंगे, सबसे पहले तो हम यहाँ पे 24 वोल्ट यहाँ से आउटपुट उठाएंगे। उठाने के बाद हम एक एनओ पुश बटन लेंगे और उसको M0 के साथ में कनेक्ट कर देंगे। सेम इसी तरीके से एक और एनओ पुश बटन लेंगे, इसको हम M2 के साथ में कनेक्ट कर देंगे, और एक NC पुश बटन लेंगे, इसको हम M2 के साथ में कनेक्ट कर देंगे। तो ये तो हो गए हमारे नॉर्मल कनेक्शन, ठीक है। नॉर्मल हम अपने विदाउट PLC अगर हम कनेक्शन करते हैं तो कुछ इस तरीके से करते हैं। बाकी पोटेंशियोमीटर के जो कनेक्शन होते हैं वो अलग होते हैं। हम पोटेंशियो जो पोर्ट होता है हमारा पोटेंशियोमीटर, उससे भी हम मैनुअली इसकी फ्रिक्वेंसी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन अगर हम नॉर्मल इसी तरीके से अगर हम नॉर्मल VFD के द्वारा अगर हम कंट्रोल करें तो VFD के इसके सॉरी PLC के द्वारा अगर हम VFD को कंट्रोल करें तो हम क्या काम करते हैं, हम सबसे पहले तो PLC को पॉजिटिव एंड नेगेटिव सप्लाई के साथ कनेक्ट करते हैं 24 वोल्ट डीसी। ये 24 वोल्ट डीसी इसका ऑपरेटिंग सिस्टम ऑपरेटिंग वोल्टेज है, तो इसलिए हम इसको 24 वोल्ट दे रहे हैं। कुछ का 220 वोल्ट एसी भी होता है, ठीक है। तो वो आप यहाँ पे देख लीजिए इसके मैनुअल में कि भाई यहाँ पे इसका ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना है। उसके बाद अगर हम एक नॉर्मल तरीके से अगर VFD को कंट्रोल करना चाहते हैं सेम इसी तरीके से PLC के द्वारा, तो हम क्या काम करेंगे, हम सिंपल जो यहाँ पे 24 वोल्ट है, 24 वोल्ट यहाँ पे कॉमन को तो हम नेगेटिव से कनेक्ट कर देंगे और प्लस लेंगे। प्लस लेने के बाद हम एक एनओ पुश बटन लेंगे, उसको हम अपना आई जीरो के साथ में कनेक्ट कर देंगे। एक और एनओ पुश बटन लेंगे, उसको हम अपना आई टू के साथ में कनेक्ट कर देंगे, और एक एन सी लेंगे, इसको हम यहाँ पे आई टू के साथ में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या रहेगा कि अगर हम एन ओ वन, जो ये वाला हमारा नंबर वन है, आई सॉरी यहाँ पे हमारा आई जीरो है और ये हमारा आई वन है और ये हमारा आई टू है। अगर हम आई जीरो को आई जीरो वाले एन ओ पुश बटन से अगर हम इसको प्रेस करते हैं तो इसमें क्या क्या होगा, इसके अंदर एक सिग्नल जाएगा इनपुट मॉड्यूल में। तो जब हम आई जीरो को प्रेस करते हैं तो हमारी मोटर जो है वो फॉरवर्ड चलती है, और जब आई वन को सिग्नल देते हैं, आई वन को प्रेस करते हैं, तब हमारी मोटर रिवर्स चलती है, या फिर आई टू को अगर हम प्रेस करते हैं तो हमारी मोटर जो है वो स्टॉप हो जाती है। अगर इस टाइप के कनेक्शन है तो आप यहाँ पे क्या काम करेंगे, सिंपल यहाँ से आप आउटपुट उठाएंगे। आउटपुट उठाने के बाद यहाँ पे आप एक रिले को कनेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से आप एक रिले को ऑन करवाएंगे और इस रिले को पॉजिटिव जो रहेगा यहाँ पे आप जिसके आउटपुट मॉड्यूल में क्या काम करेंगे, इसके कॉमन टर्मिनल को, इसके कॉमन टर्मिनल को आप प्लस ट्वेंटी फोर वोल्ट के साथ में कनेक्ट करेंगे और नेगेटिव को आप रिले को डायरेक्ट दे देंगे। तो जब भी हम आई जीरो को प्रेस करेंगे तो आई जीरो को प्रेस करते ही हमारा क्यू जीरो ऑन होगा, क्यू जीरो ऑन होगा तो इसके कॉमन को हमने ट्वेंटी फोर वोल्ट पहले से ही दे रखी है, तो ये क्या करेगा, ये एन ओ एन सी बन जाएगा इस तरीके से और हमारी रिले ऑन हो जाएगी। और रिले को ऑन होते ही हम इसका जो एन ओ, इस रिले का जो एन ओ होगा, इस रिले के एन ओ को हमने ट्वेंटी फोर वोल्ट पहले से ही दे रखी होगी और वहाँ से वो ट्वेंटी फोर वोल्ट क्या होगा, इस एम जीरो को मिल जाएगी। तो एम जीरो को मिलेगी तो यहाँ पे हमारा मोटर जो है वो रिवर्स में चलने लगेंगे। इसका मैं आपको एक सिंपल सा प्रोग्राम बना करके यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। ये है हमारा लैडर, ठीक है, लैडर है। इसमें हमने क्या काम किया, सबसे पहले हमने प्रोग्राम बनाया एन सी एन ओ और इससे मैंने एक एम बिट ऑन करवा ली, ठीक है, एम बिट ऑन करवा ली और इस एम बिट को मैंने होल्डिंग दे दी इस तरीके से, एम जीरो की होल्डिंग। और ये हमारा मान के चलिए हमारा एक्स जीरो है और ये हमारा एक्स वन है। तो यहाँ पे हमने क्या काम किया, हमने X zero N C push button लिया, एक्स वन हमारा यहाँ पे एन ओ पुश बटन हो गया, ठीक है। तो जब भी हमारा क्या क्या रहेगा, जब हम इसको एक्स वन को ऑन करेंगे तो हमारा एम जीरो ऑन होगा और एम जीरो के एन ओ से हम एक और आउटपुट को ऑन करवा लेते हैं जिसको हम एड्रेसिंग देते हैं, यहाँ पे एड्रेसिंग देते हैं क्यू जीरो। तो यहाँ पे ये हो गया हमारा क्यू जीरो। तो जैसे ही हमारा एम जीरो ऑन होगा तो एम जीरो के ऑन होते ही हमारी क्यू जीरो आउटपुट जो है वो ऑन हो जाएगी और क्यू जीरो से हम मोटर को रिवर्स में चलाएंगे, ठीक है, रिवर्स में चलाएंगे और इससे हम अपना एम जीरो को एक्टिवेट करेंगे। सेम इसी तरीके से यहाँ पे हम क्या काम करते हैं, यहाँ पे हम एक और एनओ पुश बटन लेते हैं और उस एनओ पुश बटन से मैं यहाँ पे एम वन को ऑन करवाता हूँ, एम वन को जो है वो इसकी एम बिट को ऑन करवाता हूँ और इसको होल्डिंग दे देता हूँ मैं यहाँ पे एम वन से, ठीक है। एम वन से होल्डिंग देने के बाद इसको मैं एड्रेसिंग दे देता हूँ एक्स टू से। तो उसके बाद मैं क्या काम करूँगा, जैसे ही मैं एक्स टू को प्रेस करता हूँ तो मेरा एम बिट जो है वो ऑन हो जाती है, एम वन ऑन हो जाता है और एम वन को ऑन करते ही मेरा जो आउटपुट ऑन होनी चाहिए वो होनी चाहिए क्यू वन, ठीक है। यहाँ पे मेरी क्यू वन आउटपुट ऑन होनी चाहिए और क्यू वन से मैं क्या काम करूँगा, मोटर को मैं फॉरवर्ड चलाऊंगा, ठीक है, इस तरीके से फॉरवर्ड चलाऊंगा और इससे जो होगी वो हमारा एम वन जो कि हमारा VFD का एम वन है वो वाला है, ये एम बिट वाला एम वन नहीं है, ये VFD वाला एम वन है, ठीक है। ये हमारा ऑन हो जाएगा, इसको हम सिग्नल देंगे।
सेम इसी तरीके से जो हमारा अब मोटर को हमें अगर स्टॉप करनी है कि भाई हमारी मोटर एक्स वन चला दिया हमने, एक्स टू चला दिया, हमको मोटर ऑफ भी तो करनी है, तो हम क्या काम करेंगे, इसके इन तीनों के साथ में जो हमने एक्स जीरो जो लिया हुआ है, यह एक्स जीरो जो हमारा वो इन तीनों को ऑफ करने का काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे आपने यहाँ पे एक्स जीरो ले लिया और एक्स जीरो आप यहाँ पे भी आपको एक्स जीरो यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। जब भी आप इस एक्स जीरो को प्रेस करेंगे तो आपका ये एक्स जीरो भी यहाँ पे इस एम टू को भी ऑफ, एम वन को भी ऑफ कर देगा, एम जीरो को भी ऑफ कर देगा, यानी कि आपकी जो रिवर्स में होगी मोटर तो तब भी ऑफ हो जाएगी, फॉरवर्ड में होगी तो तब भी ऑफ हो जाएगी। तो इस तरीके से आप नॉर्मली कनेक्शन कर सकते हो। जो PLC है, PLC को आप VFD के साथ में कनेक्ट कर सकते हो, VFD के साथ में इस तरीके से आप उसके नॉर्मल जो नॉर्मल कनेक्शन होते हैं वो आप कर सकते हो। बाकी कम्युनिकेशन केबल के द्वारा किस तरीके से कनेक्शन किए जाते हैं, किस तरीके से प्रोग्रामिंग की जाती है, analogue to digital, digital to analogue program किस तरीके से करते हैं, वो भी हम आगे discuss करेंगे। आपको ये video कैसी लगी हमें आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। video शायद थोड़ी सी लंबी बन गई, काफ़ी डिटेल में हमने बताने की आपको कोशिश करी। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल आइकॉन है उस बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी सभी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। अपना कीमती समय हमको देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में।